हेलो नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर से AVVS classes में। तो NCERT solution series में आज का जो सवाल है class 11 chemistry chapter 1 question number 2। आइए देखते हैं क्या सोल्यूशन है। बैचेस स्टार्ट हो चुके हैं तो बैचेस में एनरोल करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सवाल क्या कहता है, calculate the mass percent of different element present in sodium sulphate. Sodium sulphate आपको दिया हुआ है और आपसे ये कहना चाह रहा है कि भाई इसका मास परसेंट, जितने भी आपके एलिमेंट प्रेजेंट हैं उन सब का मास परसेंट अलग-अलग निकालिए इस सोडियम सल्फेट के अंदर। सवाल समझ में आ गया। अब पहला काम जो आपको करना है वो ये करना है कि सोडियम सल्फेट का आखिर मॉलिक्यूलर मास होता कितना है, तभी तो मास परसेंटेज आप इंडिविजुअल निकाल पाओगे। तो आइए देखते हैं इसको solve कैसे करेंगे, किस तरीके से करेंगे। तो सबसे पहले जो आपको दिया हुआ है वो है सोडियम सल्फेट, तो Na2SO4। तो सोडियम सल्फेट का अगर मैं मॉलिक्यूलर मास निकालूं तो मॉलिक्यूलर मास किस तरीके से निकलेगा, तो मॉलिक्यूलर मास इसका हो जाएगा भाई दो सोडियम एटम है तो जी टू एन ए हो गया, प्लस एक सल्फर एटम है, प्लस चार ऑक्सीजन एटम है, ये हो गया। अब इन सब का मास कितना हो गया भाई टू इंटू ट्वेंटी थ्री, सोडियम का कितना होता है ट्वेंटी थ्री, प्लस आपका सल्फर का कितना होता है थर्टी टू, प्लस ऑक्सीजन का कितना होता है सिक्सटीन, ये हो गया। अब आपको क्या करना है भाई, इन सबको ऐड कर देना है। ऐड करके क्या आएगा आपका, देखो ऐड करके क्या आएगा भाई, सिंपल मैथमेटिक्स है, तेईस दूनी क्या होता है छियालीस और बत्तीस और सोलह चौका होता है चौंसठ, सबको ऐड कर देंगे तो ये आपका आ जाएगा एक सौ बयालीस आ जाएगा। कितना आ जाएगा एक सौ बयालीस। तो ये आपका एक सौ बयालीस वैल्यू आ गई। किसकी आ गई भाई, सोडियम सल्फेट। अब क्योंकि मॉलिक्यूलर मास निकाला है आपने तो यहाँ पे आप यूनिट लिख सकते हो यू, लेकिन एक चीज़ और है, आप मॉलिक्यूलर मास की जगह, क्योंकि आपको मास परसेंट निकालना है तो मास परसेंट में अगर आप यू भी लिखते हो तो भी चल जाएगा, और आप ग्राम लिखोगे तो ग्राम का मतलब क्या है कि आप यहाँ पे कौन सा मास निकाल रहे थे, मोलर मास। तो देखो मैंने अगर यहाँ पे लिखा है मोलर मास तो मैं यहाँ पे लिखूंगा ग्राम पर मोल, ठीक है, ग्राम पर मोल। एक मोल की वैल्यू, एक मोल की जो वेट है, एक मोल का वेट कितना आया 142 ग्राम आ गया। इतना क्लियर हो गया। अब देखो परसेंटेज निकालनी है, परसेंटेज का मतलब होता है कि रेशियो निकालो और मल्टीप्लाई कर दो 100 से, 100 से। तो रेशियो निकालना है, रेशियो निकाल के क्या करना है, मल्टीप्लाई कर देना है किससे, 100 से। आइए ये भी करके देख लेते हैं, रेशियो निकालेंगे और मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, 100 से। देखते हैं सबसे पहले परसेंटेज ऑफ सोडियम निकाल लेते हैं कि Na कितना प्रेजेंट है। तो Na की प्रेजेंस कितनी है, तो टोटल आपके दो Na प्रेजेंट है, यानी टोटल मास कितना है सोडियम का, 23 इंटू टू फोर्टी सिक्स। तो जी 46 मास है सोडियम का, डिवाइडेड बाय ये कितना है टोटल 142, और इंटू क्या कर देना है हमको 100 कर देना है। हमारे पास जो वैल्यू आएगी वो कितनी आ जाएगी, इस तरीके से अगर आप इसको solve कर लेंगे तो यहाँ से आपको कुछ ना कुछ तो वैल्यू मिलेगी मास परसेंट की, वो आपको मिल जाएगी लगभग 32.4%। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं जी 32.4% आपको इसकी वैल्यू मिल गई। ये क्या आ गया आपका भाई साहब, ये आपका आ गया सोडियम, सोडियम का परसेंटेज आ गया। क्लियर है, ठीक है। आइए सेकंड हम देखते हैं कि सेकंड आपका क्या है, कौन सा एलिमेंट प्रेजेंट है, वो है आपका सल्फर। सल्फर कितना प्रेजेंट है, 32 ग्राम प्रेजेंट है, कितने में, 142 में। तो सल्फर का भी परसेंटेज आप निकाल सकते हैं। तो आइए सल्फर के परसेंटेज की वैल्यू भी लिख लेते हैं, मास परसेंटेज ऑफ सल्फर। अच्छा नहीं दिखाई दे तो मेरे को बता दीजिएगा, मैं थोड़ा सा साइड में हो जाऊंगा। चलो इधर हो जाते हैं इस तरफ, है ना। तो अभी कलर चेंज करके आपको लिख देते हैं। दूसरा आपका क्या है, percentage of sulphur. Percentage of sulphur किस तरीके से निकालेंगे भाई, कुछ नहीं करना है। परसेंटेज ऑफ सल्फर निकालने के लिए आप क्या करो कि आप वैल्यू रख दो सल्फर की कितनी आ रही है, कितना मास है सल्फर का, तो वो मास है आपका 32 डिवाइडेड बाय 142 इंटू सौ हंड्रेड, है ना। और कितनी वैल्यू आ जाएगी solve करके, ये आ जाएगा लगभग बाईस दशमलव छः परसेंट, बाईस दशमलव छः परसेंट। अब रही बात ऑक्सीजन की परसेंटेज निकालने की मेरे भाई, तो ऑक्सीजन की परसेंटेज निकालने का जो तरीका है आपने देख लिया ना, मैं हट जाता हूँ इधर। सल्फर की परसेंटेज आपने देख ली, सल्फर की परसेंटेज आपने निकाल ली है ना, कितना था सल्फर 32 और डिवाइडेड बाय कितना हो जाएगा 142 और आपका इंटू हंड्रेड करेंगे तो कितना आ जाएगा 22.6% आ जाएगा। अब अगला काम क्या है, अगला काम निकालना है ऑक्सीजन। दो तरीके हैं, दोनों को ऐड करके 100 में से माइनस कर दो, या फिर ऑक्सीजन का कितना आ रहा है 64 आ रहा है, 64 डिवाइडेड बाय 142 इंटू हंड्रेड कर लो, उससे भी आंसर आ जाएगा। तो जैसा आपको ठीक लगे, मैं क्या करता हूँ भाई, मैं वही सरल तरीका अपना लेता हूँ, या फिर मैं, मैं भी वही कर देता हूँ। परसेंटेज ऑक्सीजन निकालना है तो 64 डिवाइडेड बाय 142 इंटू हंड्रेड कर देंगे, हमारे पास जो वैल्यू आ जाएगी वही आपका क्या होगा, एग्जैक्ट आंसर होगा, वो आपका क्या हो जाएगा 45 पॉइंट, आ, कितना आ जाएगा 45.05 के आसपास आ जाएगा।
ठीक है, या तो आप इन दोनों को ऐड करके 100 में से माइनस कर देंगे तो भी हमारा आंसर आ जाएगा। तो इसको कर सकते हैं, कैलकुलेशन में थोड़ा सा फ्रैक्शन का ऊपर नीचे हो सकता है, ये मेरी एग्जैक्ट कैलकुलेशन नहीं है, मैंने केवल नॉर्मली ऐसे कैलकुलेट किया है, तो आप एग्जैक्ट कैलकुलेट कर सकते हैं कैलकुलेटर से। तरीका मैंने आपको बता दिया है कि तरीका क्या होगा। मास परसेंटेज निकालनी है एलिमेंट की, तो सबसे पहले आप मोलर मास निकालेंगे किसका, मॉलिक्यूल का या जो भी गिवन सब्सटेंस है, और उसके बाद उसके अंदर जो जो मास प्रेजेंट है एलिमेंट का उससे रेशियो निकाल के मल्टीप्लाई बाय 100 कर देंगे। अगर समझ में आ गया है तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और शेयर करिएगा वीडियो। Thank you.